अगर है अपनी सेहत से प्यार तो करें Subscribe myUpchar और बेल आइकन दबाएं हर दिन हेल्थ टिप्स पाने के लिए।
सप्तम मास में गर्भिणी में प्रयुक्त होने वाली औषधियों के विषय में आज हम विचार करेंगे। सप्तम मास में गर्भस्थ बालक के सभी अंग प्रत्यंग एवं स्थूल सूक्ष्म अवयव विकसित हो जाते हैं, तो सभी प्रत्यंगों का एक साथ सामंजस्यपूर्ण विकास हो, इसके लिए इस मास में औषधियों को देना आवश्यक है। इस मास की औषधियों में संगाटक, कमल, द्राक्षा, कशेरु तथा मधुयष्टि का उपयोग किया जाता है। सर्वप्रथम संगाटक देखेंगे। इसे लैटिन में ट्रेपानेटन्स कहा जाता है। इसे वाटर चेस्टनट इंग्लिश में कहा जाता है। सिंघाड़ा नट लोकल इंग्लिश लैंग्वेज में कहा जाता है। यह गुरु रूक्ष गुण वाली, मधुर रस वाली, मधुर विपाक की शीत वीर्यात्मक औषधि है। यह परम प्रजास्थापक होती है। इसको देने से थ्रेटेंड एबॉर्शन का डर खत्म हो जाता है। यह प्रजा और भ्रूण का पालन करती है। यह गर्भ को जीवन प्रदान करती है। नेत्र जो है बालक का, भ्रूण का बहुत ही सुंदर और तेजस्वी बनेगा। यह पित्त का शमन करती है, दाह तृष्णा को रोकती है। इसे जो है पुत्रन जीवक नाम से भी माना जाता है। यह जो है प्रजास्थापक परम है, अतः इस मास में इसका उपयोग एक आवश्यक औषधि है। यह शीत श्लीपद नाशक है। फाइलेरियासिस और एलिफेंटियासिस जो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर क्षेत्र में होने वाली बीमारी है, इसको देने से इसको रोकने में परम सहायता मिल सकती है। दूसरी औषधि है कमल। कमल को इंग्लिश में नीलम्बो न्यूसीफेरा गेस्ट्रा कहा जाता है। इसे सेक्रेड लोटस यह इंग्लिश में बोला जाता है। यह लघु स्निग्ध पिच्छिल गुण वाली, कषाय तिक्त रस वाली, मधुर विपाक की शीत वीर्यात्मक औषधि है। यह बालक में तृष्णा, दाह, विस्फोट, लालिमा, कंडू और विसर्प को होने से बचाती है। रक्त पित्त प्रशम की यह बड़ी अच्छी औषधि है। इससे शरीर का तापक्रम नियंत्रित रहता है, बालक स्वस्थ रहता है, उसमें गर्मी जैसे उपद्रव नहीं उत्पन्न होते हैं।
गर्भ संस्थापकम परम, यह सुश्रुत का एक बड़ा अच्छा आदर्श वाक्य है कि गर्भ की स्थापना में यह परम जो है उपयोगी औषध है। रक्त पित्त नाशक है, दाह नाशक है, शरीर को शीतल बनाए रखती है और यह बेस्ट फॉर एम्ब्रियो इसे माना जाता है। तीसरी औषधि है द्राक्षा। इसे वाइटिस विमिफेरा या लैटिन में कहा जाता है तथा ग्रेप इसे इंग्लिश में उपयुक्त माना जाता है। यह स्निग्ध, गुरु एवं मृदु गुण की होती है। मधुर रस, मधुर विपाक एवं शीत वीर्यात्मक औषधि है। यह तृष्णा, burning sensation, fever, bronchial asthma तथा रक्त पित्त और शरीर को दुबला होने से बचाने वाला सबसे अच्छा है। यह स्वर को बनाए रखता है। संगीत के अंदर रुचि होने वालों में वोकल कॉर्ड्स को ये बहुत ही सुंदर जन्म देता है। मदात्यय का नाशक है। मुख को गोल, सुंदर और उभार युक्त बनाता है। यह कफ को रोकता है। कफ हो जाने के बाद में खांसी को तुरंत रोकने में मदद करता है। यह ब्रंघन करने वाला, शरीर में शक्ति देने वाला मजबूत वृक्ष औषधि है। स्त्री और पुरुष दोनों में शुक्र और आर्तव बड़े सुंदर और मजबूत बनाता है। यह मधुर रस वाली, स्निग्ध गुण वाली औषधि है। यह फीवर को, ब्रोंकियल अस्थमा को तथा बर्निंग सेंसेशन को रोकती है। ये लीवर की सबसे अच्छी व्यवस्था है। माता पिता में यदि लीवर संबंधी फैटी लीवर जैसी कोई बीमारी है तो वह बालक में नहीं आने पाएगी, यह उसको रोकने में सक्षम है। यह शोष बालक को सूखने से बचाती है, वह उसको तंदुरुस्त और गीला और मोटा और स्वस्थ बनाए रखती है। यह मूत्र दोष हर, माता पिता में अगर कोई किडनी या यूरिनरी ब्लैडर की डिसीजेस हैं उनको यह रोकने में सक्षम औषधि है। चौथी औषधि इसमें है कशेरू। इसे लैटिन में स्कैल्पस ग्रोसस कहा जाता है। यह गुरु रूक्ष गुण वाली, मधुर कषाय रस वाली, मधुर विपाक वाली शीत वीर्यात्मक औषधि है। यह शीत होने के कारण पित्त और शोणित और दाह को नष्ट करती है। यह नेत्र रोगों के विकारों को रोकती है। अतः बालक का नेत्र सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और मजबूत बनेगा। यह डाइजेशन को भी ठीक करती है और स्तन्यकर है। स्त्री और पुरुष दोनों में शुक्र और स्तन्य की बड़ी अच्छी वृद्धि होगी।
अंतिम औषधि है जमयष्टि। इसे ग्लिसराइजा ग्लेब्रा लैटिन में कहा जाता है तथा लिकोराइसिया इसका इंग्लिश नेम है। यह गुरु स्निग्ध गुण वाली, मधुर रस वाली, मधुर विपाक वाली शीत वीर्यात्मक औषधि है। यह चक्षुष नेत्रल है, नेत्र को मजबूत, सुदृढ़, दूर नजदीक देखने में सक्षम तथा बल वर्ण को बनाए रखती है। त्वचा में वर्ण को यह अच्छे तरह से चमकीला बनाती है। शुक्र है, ये शुक्र धातु को और स्तन्य को अच्छा बनाती है। केश है, बालक में भ्रूण में केश खूब बढ़िया, सुंदर, स्वस्थ, लंबे और काले बने रहेंगे। यह स्वर्य होती है, वोकल कार्ड को मजबूत बनाएगी। जितने संगीतकार हैं वो इसका खूब उपयोग करते हैं, उससे उनके स्वर जो है सुंदर बने रह जाते हैं। पित्त के, वात के, रक्त की बीमारियों को रोकती है। यह व्रण के रोपण में काम करती है, शरीर को सूखने ही नहीं देती है। बड़ा सुंदर त्वचा कोमल और मुलायम और मजबूत बनाए रखती है। तृष्णा, ग्लानि और क्षय को रोकने वाली यह एक जो है बड़ी अच्छी औषधि है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।